अस्सलाम वालेकुम, welcome to Salehpat Encyclopedia। आज हम 24 जून को जो इनिशियल हुआ है उसमें से कुछ प्रॉब्लम सोल्व करेंगे। सबसे पहला प्रॉब्लम है कि out of 1500 students 1200 students are present, what will be percentage of the present students। मतलब कि हमें percentage मालूम करना है जो स्टूडेंट प्रेजेंट हैं उनकी। बिल्कुल आसान है। अगर आपको मार्क्स की, जो मार्क्स हम लेते हैं उसकी percentage मालूम करना आता है तो ये भी बिल्कुल उसी तरह होगा। सबसे पहले हम एक जो प्रॉब्लम है ये गिवन है, ये ट्रेडिशनल मेथड जो पुराना मेथड है उसके थ्रू सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम ट्रिक अप्लाई करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें टाइम बचाना होता है। डेटा, डेटा कलेक्ट करते हैं। सबसे पहले टोटल स्टूडेंट कितने हैं, ये टी मतलब टोटल पंद्रह सौ, पंद्रह सौ स्टूडेंट हैं। और प्रेजेंट कितने हैं, पी प्रेजेंट बारह सौ, बारह सौ प्रेजेंट, ठीक है। हमने मालूम क्या करना है, percentage मालूम करनी है किन की, जो प्रेजेंट है, ठीक है। तो पुराना तरीका सॉल्यूशन वाला क्या करना होता है हमें कि अगर हमें टोटल मिली हुई हो कोई भी चीज़, उसमें से कुछ चीज़ मिली हो, तो जो कुछ चीज़ मिली हुई है वो हमने ऊपर रखना है, अपान के ऊपर रखना है। 1200 है ना टोटल जो हमें स्टूडेंट प्रेजेंट है, तो टोटल कितने हैं वो 1500 है। जैसे मार्क्स हम करते हैं, जो ली वो ऊपर और जो टोटल है वो नीचे। और 100 से percentage मालूम करना है तो 100 से मल्टीप्लाई करना है। अब ये दो ज़ीरो इनसे कट गई, बाकी क्या बचा 1200, और डिवाइड करना है मतलब अपान के नीचे ये 15, 1200 को डिवाइड करेंगे 15 से, 15 का टेबल पढ़ेंगे, 15 पे 15 का एक बार और 120 पे 15 का कितनी बार टेबल लगता है, 8 बार, ठीक है। अब ये 120 ये पूरे कट गए, बाकी 8 और 0 80, मतलब जो present students हैं उनकी percentage कितनी है, 80%। आसान है ना बिल्कुल, ये ट्रेडिशनल मेथड है। इसके बाद एक दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है इसी तरह का, इसके हम डायरेक्ट डेटा कलेक्ट करेंगे। क्या क्या गिवन है इसमें हमें, इसमें गिवन है कि टोटल है 500, टी जो है टोटल स्टूडेंट 500 है, और प्रेजेंट कितने हैं, प्रेजेंट हैं 340। अब percentage प्रेजेंट की मालूम करनी है हमें, ठीक है।
वही तरीका। बाकी ट्रिक क्या है, ट्रिक हमने अप्लाई करनी है कि जो टोटल जो हमने ऑब्टेन किए हैं, मतलब जो प्रेजेंट हैं वो लिखे, ये प्रेजेंट लिखे। उसके बाद जो टोटल हैं उनमें सौ कितने हैं, पाँच सौ, मतलब फाइव हंड्रेड। फाइव हंड्रेड तो हंड्रेड कितने हुए, पाँच, हंड्रेड पाँच है ना, तो पाँच लिख दिए। अब, अब तीन सौ चालीस को डिवाइड करेंगे पाँच से, पा-, फाइव का टेबल एक बार, और थर्टी फोर पे डायरेक्ट पूरा टेबल तो नहीं लगता, लेकिन हमने तीस पे लगाया, ठीक है। कितनी बार तीस पे पाँच पाँच का टेबल गया, ये गया छः बार, ठीक है। चार जो है, चार इस साइड शिफ्ट हो गए, ये चालीस हो गए। चालीस पे पाँच का कितनी बार टेबल जाता है, चालीस पे पाँच का आठ बार, सिक्सटी एट। जो प्रेजेंट हैं उनकी परसेंटेज क्या है, उनकी परसेंटेज है सिक्सटी एट। बिल्कुल आसान है ना, कोई भी मसला हो कमेंट में पूछ सकते हैं। इसी तरह के दूसरे भी सवाल हैं वो भी करते हैं, उनमें क्या है कि सेम ही है, सिर्फ मार्क्स, मार्क्स दी हुई, दी हुई है, जो हम मार्क्स कैलकुलेट करते हैं वैसी है, ठीक है। ये कि पाँच सौ चालीस मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, टोटल मार्क्स कितनी है, एक के मतलब एक हज़ार मार्क्स है, तो परसेंटेज बताओ, बिल्कुल आसान है। वही सेम मेथड है जो भी किया है, हम इसमें डायरेक्ट ट्रिक ही अप्लाई करते जाएंगे। डेटा जो है टोटल मार्क्स क्या है, टोटल मार्क्स हैं एक हज़ार, और ऑब्टेन क्या है, ऑब्टेन मार्क्स जो हैं वो हैं पाँच सौ चालीस। हमने मार्क्स परसेंटेज मालूम करनी है, ये मालूम करनी। जो हमने ऑब्टेन किए हैं वो पाँच सौ चालीस। अब एक हज़ार, एक हज़ार में सौ के नोट कितने होते हैं, दस, तो दस से डिवाइड करने, मतलब जितने सौ, ये सॉरी एक ज़ीरो डबल लग गई, जितने सौ उनसे डिवाइड करेंगे। दोबारा लिख लेते हैं पाँच सौ चालीस टोटल, और एक हज़ार में सौ कितने हैं, दस, ठीक है। अब पाँच सौ चालीस को डिवाइड करना है दस से, एक ज़ीरो एक ज़ीरो ख़त्म, बाकी एक से डिवाइड करने से कोई ख़ास फ़र्क नहीं, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये डायरेक्ट फिफ्टी फोर परसेंटेज, मतलब हमारी जो मार्क्स की परसेंटेज है वो फिफ्टी फोर है, ये हमारा जवाब है। दूसरी मिसाल लेते हैं, इसमें भी डायरेक्ट हम डेटा लेते हैं कि ऑब्टेन मार्क्स क्या है। ऑब्टेन मार्क्स हैं, ऑब्टेन है वो है 640, ठीक है। और टोटल, टोटल मार्क्स क्या है, एक हज़ार ही, एक हज़ार। मार्क्स की हमने percentage मालूम करनी है, maths percentage, ठीक है भाई। जो लिए मार्क्स वो ऊपर रख दी, 640 हमने ऑब्टेन की। और 1000 में 100 के नोट कितने होते हैं, 1000 में 100 के नोट होते हैं 10, तो 10 से डिवाइड कर दिया, ठीक। 1000 में 100 कितने, 10, 10 से डिवाइड कर दिया। ये 0 इस 0 में कैंसिल, बाकी बचे 64, यही percentage 64 हमारा जवाब है। बिल्कुल आसान है ना, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। जब तक आप कॉन्सेप्ट के लिहाज से नहीं पढ़ते तब तक हर प्रॉब्लम आपको मसला करेगा। इसी तरह के बहुत से प्रॉब्लम बन सकते हैं, ज़रूरी नहीं उसमें मार्क्स पूछी जाएं, जो प्रेजेंट हैं स्टूडेंट वो पूछे जाएं, कुछ अलग भी पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आप टोटल किसी भी चीज़ का टोटल गिवन है उसमें से कुछ चीज़ हासिल की है, ठीक है, या कोई प्रेजेंट है ये वो, तो आपने यही तरीका अप्लाई करना है, ठीक है। टोटल नीचे रखने हैं और जो हासिल किए हैं या प्रेजेंट है वो ऊपर रखने और डिवाइड कर देना है। डिवाइड किन से किन से करना है, जो टोटल है उनमें 100 कितने हैं, अगर 1500 हैं तो 15 से डिवाइड करना है, 1000 है, 1000 में 100 की तादाद कितनी होती है, 10, 10 से डिवाइड करना है। अगर मार्क्स हों आपकी फ़र्ज़ करो सिंध में जैसे एफएससी में या ग्यारह सौ, ग्यारह सौ मार्क्स है, 1200 मार्क्स है, तो अब जब percentage अपने मार्क्स की मालूम करते हैं तो हम 11 से डिवाइड करते हैं। मतलब मेरी मार्क्स थी आठ सौ उनतालीस, आठ सौ उनतालीस को डिवाइड करूँगा मैं 11 से, 12 से, तो जो जवाब आएगा वो मेरा percentage होगा मार्क्स का, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। कोई भी मसला हो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इससे पहले भी हमारी काफ़ी सारी वीडियो हैं, आप ISSB की playlist देख सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में, खुदा हाफिज़।